Hello everyone, this is Shilpi and in this video I'm going to discuss with you top hundred current affairs for R R B clerk। और ये जो भी current affairs हैं ये आपके हैं फर्स्ट से लेके सेवेंथ अक्टूबर तक। तो यदि आप लोग rrb क्लर्क का एग्जाम नहीं भी दे रहे हो लेकिन कोई और एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तब भी आप ये वीडियो देख सकते हो, क्योंकि यहाँ पे अक्टूबर का जो फर्स्ट वीक है उसके current affairs मैंने इंक्लूड करे हैं। एंड ऑब्वियसली चूंकि rrb क्लर्क का एग्जाम जो है वो है सेवनटीन्थ अक्टूबर को, तो वहां पर भी ये वाले क्वेश्चंस आ सकते हैं, because generally ये एडवाइस किया जाता है कि जब भी आपका एग्जाम हो उसके लगभग दस दिन पहले तक का आप लोग पढ़ के जाओ। ओके, सो बिना देरी करे वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले यदि हम बात करें सो पद्मजा चुंदरू को एन एस डी एल का एम डी एंड सी ई ओ बनाया गया है। एन एस डी एल क्या होता है? So National Securities Depository Limited, इसका सी ई ओ ने बनाया गया है। और एन एस डी एल किसके जुरिस्डिक्शन में काम करती है? तो N S D L works under the jurisdiction of SEBI, Securities and Exchange Board of India, जो कि हमारे कंट्री के कैपिटल मार्केट को रेगुलेट करता है। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हो N S D L is an Indian central securities depository under the jurisdiction of SEBI. और सेबी का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ये है मुंबई में। इसके अलावा अभी हाल ही में सेबी के बोर्ड ने एक गोल्ड एक्सचेंज को बनाने के लिए मंजूरी दे दी है। इसमें क्या होगा? तो metal will be traded in the form of electronic gold receipts. तो ये आप जो फुल फॉर्म है इसको याद रखना। क्वेश्चन हमसे कभी कभार ऐसे पूछ लिया जाता है that recently in gold exchange E G R was in news, so what is the full form of E in E G R? तो यहाँ पे आपका आंसर होगा इलेक्ट्रॉनिक गोल्ड रिसीट्स। ठीक है, और इनको एज अ सिक्योरिटी माना जाएगा, नोटिफाई किया जाएगा। आगे देखते हैं। ओके, सो यहाँ पर जो इस बार का दो हज़ार इक्कीस के जो भी अभी नोबेल प्राइज दिए जा चुके हैं, अभी इकोनॉमिक्स का नहीं दिया है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ, तो आप उनको बिल्कुल ध्यान रखिएगा। मारिया रेसा और मित्री मुरातोव, इनको दिया गया है नोबेल पीस प्राइज। ठीक है, उसके बाद नोबेल लिटरेचर प्राइज दिया गया है अब्दुल रज्जाक गुरना को, और ये कहाँ से है? तो ये है तंजानिया से। मारिया रेसा है फिलीपींस से और दिमित्री मुरातोव है रशिया से। ओके, इसके अलावा केमिस्ट्री में ये प्राइज दो लोगों को दिया है, एक है बेंजामिन लिस्ट और दूसरे हैं डेविड मैकमिलन। तो बेंजामिन लिस्ट और डेविड मैकमिलन का नाम हमें याद रखना है। ऐसे याद रख सकते हो, केमिस्ट्री में अगर आपको याद हो तो एक पीरियोडिक टेबल होती है, तो उसको हम लोग एज अ लिस्ट मान सकते हैं कि केमिस्ट्री में लिस्ट होती है। ठीक है, और लिस्ट में मैकमिलन है, मैक है, मैक जो ये हमारा आईपैड और मैक वगैरह होता है तो उसका मैक है, इस तरीके से कुछ रिलेट कर लेना। फिर बात करते हैं मेडिसिन की, तो नोबेल प्राइज दिया गया है डेविड जूलियस को और आर्दम पाटापुटियन को। ओके, तो डेविड जूलियस और आर्दम पाटापुटियन को दिया है मेडिसिन के लिए। और वहीं पे यदि हम बात करें फिजिक्स के लिए तो तीन लोगों को दिया गया है। एक है युकोरो मनाबे जो कि जापान से है, क्लॉस हैसलमैन जो कि जर्मनी से है और जियार्जियो पारिसी ये है इटली से। तो देखिए यहाँ पर जो वन हाफ दिया गया है वो दिया है युकोरो मनाबे और क्लॉस हैसलमैन को, और जो अदर हाफ है वो दिया गया है जियोर्जियो पारिसी को। तो ये हो गया आपका फिजिक्स के लिए। तो फिजिक्स में तीन है और बाकी केमिस्ट्री और मेडिसिन में दो दो को दिया है, और वही लिटरेचर में एक को दिया है और पीस में दो लोगों को दिया है। सबसे ज्यादा देखा जाए तो पीस और लिटरेचर का ये अक्रॉस एग्जाम्स पूछे जाते हैं, बिल्कुल भी भूलना मत इन सबको।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमारा जो कोर सेक्टर आउटपुट ग्रोथ है वो अगस्त में रहा है ग्यारह पॉइंट छह परसेंट, तो इनमें से कौन सा सेक्टर है जो हमारे कोर सेक्टर्स में नहीं आता? तो there are eight core sectors in India. और यहाँ पर यदि हम बात करें, इलेक्ट्रिसिटी एक कोर सेक्टर है, स्टील भी है, रिफाइनरी प्रोडक्ट्स भी है, सीमेंट भी है, लेकिन टेक्सटाइल एक कोर सेक्टर नहीं है। और कोर सेक्टर बेसिकली वो सेक्टर होते हैं जो जिनकी वजह से जो इकोनॉमी के जो मेन पिलर्स हैं वो होते हैं कोर सेक्टर्स, और यदि वो ठप्प पड़ जाते हैं या किसी वजह से उनमें प्रॉब्लम आती है तो वो हमारी पूरी कंट्री की इकोनॉमी को अफेक्ट कर सकते हैं। ओके, आगे देख लेते हैं। रिसेंटली एमनेस्टी इंटरनेशनल ने अपना जो ऑपरेशन है इंडिया में क्लोज कर दिया है। अब क्वेश्चन ये है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ये है लंदन में। Okay, which company has launched future engineer program in India? So India में फ्यूचर इंजीनियर प्रोग्राम अभी शुरू करा है अमेजॉन ने, जिसके तहत कंप्यूटर साइंस एजुकेशन प्रोवाइड करी जाएगी। इसके अलावा फेसबुक ने भी अभी हाल ही में क्रिएटर एजुकेशन प्रोग्राम शुरू करा है। तो दोनों में डिफरेंस याद रखना कि फेसबुक का कौन सा है और अमेजॉन का कौन सा है। Okay, annual rate of interest of P P F remains unchanged in quarter three of financial year twenty-two at seven point one percent. तो यहाँ पे एक स्टेटमेंट पहले ही दिया हुआ है कि quarter three of financial year twenty-two उसके लिए जो पीपीएफ का एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो सेम ही है, उसको चेंज नहीं करा है। कितना है? सेवन पॉइंट वन परसेंट है। और वही नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट पे कितना है? तो सिक्स पॉइंट एट परसेंट है, यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने। अब यहाँ पे हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि पीपीएफ में एक साल में कितना मिनिमम और मैक्सिमम अमाउंट डाला जा सकता है। तो इसका आंसर है आपका फाइव हंड्रेड रुपीज है इसका मिनिमम अमाउंट और one point five lakh rupees है इसका मैक्सिमम अमाउंट। ओके, फिर यूएसआईबीसी ने अभी ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड्स दिए हैं और इनमें से किसे किसे दिया गया है ये अवार्ड? तो ये अवार्ड दिया है आपका शिव नडार को और मल्लिका श्रीनिवासन को। शिव नडार फाउंडर हैं एच सी एल टेक्नोलॉजीज के और मल्लिका श्रीनिवासन जो है ये चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर है tractors and farm equipment limited की, और ये कंपनी बेस्ड है चेन्नई में। ठीक है, ट्रैक्टर्स एंड फार्म इक्विपमेंट बनाती है ये कंपनी और इसकी सी एम डी है मल्लिका श्रीनिवासन।
फिर आता है NITI Aayog, Amazon Web Services and dash have partnered to establish an experience studio at the NITI Aayog Frontier Technologies Cloud Innovation Center. तो देखिए एक एक्सपीरियंस स्टूडियो बनाने की बात की जा रही है नीति आयोग के ही कैंपस में, जिसका उसका पूरा नाम दिया है NITI Aayog Frontier Technologies Cloud Innovation Centre है ये। तो क्लाउड की बात हो रही है तो एक ना एक टेक्नोलॉजिकल कंपनी जरूर इसमें शामिल होगी। तो एक तो है हमारा नीति आयोग, फिर है अमेजॉन वेब सर्विसेज और तीसरी जो इसमें कंपनी है वो है इंटेल। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में जो नया ऑर्डिनेंस डायरेक्टोरेट बना है कैसे बना है? तो जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड है उसे रिप्लेस किया गया है। तो यहाँ पे हमसे ये क्वेश्चन पूछा है कि ऑर्डिनेंस डायरेक्टोरेट के पहले डायरेक्टर जनरल किसे बनाया गया है? तो इसका आंसर है ई आर शेख। इसके अलावा जे वी मोहपात्रा हमारे Central Board of Direct Taxes के हेड बने हैं, नकुल चोपड़ा बार्क के सी ई ओ बने हैं, ठीक है। उसके अलावा रजनीश कुमार जो है तो ये पहले sbi के चेयरमैन थे, अभी एच एस बी सी एशिया में ये इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हैं एच एस बी सी एशिया में। और एच एस बी सी इंडिया के लिए किसे हेड बनाया गया है? तो वो है आपके हतेंद्र दवे, ठीक है। दोनों में अंतर याद रखना। इसके अलावा the custodian of trust नाम का एक मेमोआ है जो कि sbi के chairman, former chairman Rajnish Kumar ने लिखा है। तो ये अभी थोड़े ही दिनों में रिलीज होगा, तो इसका नाम आप लोग जरूर ध्यान रखना, क्योंकि bank से रिलेटेड किसी बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी ने कोई चीज लिखी है तो वहां से क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं। इसके अलावा मनोज सिन्हा कौन है? तो ये लेफ्टिनेंट गवर्नर है कहाँ के? जम्मू एंड कश्मीर के। फिर आता है ओ एन जी सी विदेश जो है इसने अपनी एक्सप्लोरेटरी ड्रिलिंग है वो शुरू करी है एक वेल में जिसका नाम है कंचन वन। तो यहाँ पर, और ये कहाँ है? तो ये है महेशखली आइलैंड में। तो ये किस कंट्री में है? ये है बांग्लादेश में। टोटल थ्री वेल्स को डिग करने की अनुमति ओ एन जी सी विदेश को दी गई है। ओके, ओ एन जी सी क्या होता है? So Oil and Natural Gas Corporation of India. फिर यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हैं, तो ये क्वेश्चन ना बना के मैंने एक साथ दे दिए हैं, आप इसका सिर्फ स्क्रीनशॉट ले लो, एक दो बार देखोगे आपको याद हो जाएंगी। सबसे पहले राजीव बंसल जो है ये हमारे मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के सेक्रेटरी बने हैं, और वहीं पे सिविल एविएशन मिनिस्टर कौन है? तो ज्योतिरादित्य सिंधिया है। और अभी एयर इंडिया जो है उसको किसे दे दिया गया है, किसने खरीदा है उसको? तो टाटा सन्स ने। और पहले भी उन्हीं का था, जब एयर इंडिया को लिया, मतलब पहले इनका ही था टाटा सन्स का, और इनसे लिया गया था, and now they have got it back. फिर उसके बाद में इंडिया के चीफ हाइड्रोग्राफर किसे बनाया है? तो ये है vice admiral Adhir Arora, Adhir Arora. Okay, उसके बाद सत्ताईसवें चीफ ऑफ एयर स्टाफ कौन बने हैं? तो हमारे इंडियन एयरफोर्स के नए चीफ बने हैं air chief marshal Vivek Ram Chaudhari, V R Chaudhari भी आपको लिखा हुआ मिल सकता है। और जब ये चीफ बने हैं तो वाइस चीफ कौन बने हैं? तो एयर मार्शल संदीप सिंह, क्योंकि पहले जो we are Chaudhary थे वो वाइस चीफ थे और राकेश भदौरिया चीफ थे, तो अभी उनका रिटायरमेंट हुआ है, ये ऊपर की पोस्ट पे पहुंचे हैं चीफ की पे, तो वाइस चीफ की पोजीशन खाली हो गई, तो वो दिया गया है संदीप सिंह को।
उसके बाद जो हमारा वेस्टर्न एयर कमांड है उसके अभी हेड कौन बने हैं, कमांडिंग इन चीफ कौन बने हैं, तो अमित देव। तो अधीर अरोरा और अमित देव में आप आपस में कंफ्यूज मत करना। Okay. Dash will hold its first ever Formula One Grand Prix in November, replacing the cancelled Australian Grand Prix. तो ऑस्ट्रेलियन ग्रां प्री जो कैंसिल हुई है उसकी जगह कौन सा कंट्री है जो पहली बार अपने देश में फार्मूला वन ग्रां प्री को होस्ट करेगा, तो ये है कतर। और जो लेविस हैमिल्टन है उन्होंने अभी वो पहले एफ वन ड्राइवर बने हैं जिसने हंड्रेड ग्रां प्री अपनी जीत ली है। और ये उन्होंने किसमें हासिल करा, ये वाला जो उनका हंड्रेड ग्रां प्री थी ये कौन सी थी, तो ये थी रशियन ग्रां प्री। ओके, आगे देख लेते हैं। रुपिंदर पाल सिंह और बीरेंद्र लकरा, इन्होंने अभी हाल ही में अपना रिटायरमेंट अनाउंस करा है। तो ये किस टीम के प्लेयर हैं? ये हमारी हॉकी टीम के प्लेयर हैं और अभी जिस टीम ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है टोक्यो ओलंपिक्स में उसका भी ये पार्ट थे, रुपिंदर पाल सिंह और बीरेंद्र लकड़ा। फिर उसके बाद यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं हमारे भूपेंद्र यादव जी से रिलेटेड। तो भूपेंद्र यादव पहले तो कौन है ये आपको पता होना चाहिए। ये हमारे एनवायरमेंट मिनिस्टर हैं और साथ ही साथ में हमारे लेबर मिनिस्टर हैं। देखिए ये मैंने लिखा है लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट के मिनिस्टर हैं और साथ ही साथ ये हमारे एनवायरमेंट के भी मिनिस्टर हैं। ठीक है, इन्होंने लॉन्च किया है डिजी सक्षम नाम का एक डिजिटल स्किल प्रोग्राम। इससे क्या होगा, तो बेसिकली जो भी अनएम्प्लॉयड यूथ हैं उनको स्किल्स प्रोवाइड करी जाएंगी, जिससे कि वो बेसिकली कहीं ना कहीं से वो अपना जो रोजगार है वो शुरू कर सकें। और ये प्रोग्राम शुरू करा है माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के साथ में। वहीं पे क्लाउड इनोवेशन सेंटर नीति आयोग ने किसके साथ शुरू करा है, तो अमेजॉन वेब सर्विसेज के साथ में और साथ में इंटेल है उसमें। ठीक है, इसके अलावा अभी हमने अमेजॉन का एक और पढ़ा था कि उसने इंजीनियर्स एजुकेशन प्रोग्राम शुरू करा है और वहीं पे क्रिएटर एजुकेशन प्रोग्राम शुरू करा है फेसबुक ने। तो इस तरीके से आप जब भी किसी एक कंपनी की बात कर रहे हो तो उससे रिलेटेड जो भी दो चार कंपनीज आपको याद आ रही हो आप उनके बारे में पढ़ लो। ओके, इसके बाद हम आगे देखते हैं। तो अभी हाल ही में भूपेंद्र यादव ने एक पोर्टल लॉन्च करा है वेटलैंड्स ऑफ इंडिया नाम का। इंडिया में कितने वेटलैंड्स हैं? छियालीस। ठीक है, अब यहाँ पर इस पर्टिकुलर साइट पे क्या किया जाएगा, पोर्टल में इंडिया से रिलेटेड जितने भी वेटलैंड्स हैं इंडिया में उनसे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन उसमें प्रोवाइड करी जाएगी। तो एक तरीके से वन स्टॉप डेस्टिनेशन हो गया where you can get all the information related to wetlands of India. इसके अलावा अभी हाल ही में इन्होंने एक रैली भी शुरू करी थी, रैली थी उसको इनॉग्रेट करा था इंडिया फॉर टाइगर्स। ओके, फिर हम बात करते हैं हमारे होम मिनिस्टर और minister of cooperation Amit Shah ने अभी ऑल इंडिया कार रैली जो है उसको हरी झंडी दिखाई थी। इसका नाम है सुदर्शन भारत परिक्रमा। तो ये किसने करी? ये करी है एन एस जी ने, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स के जो पर्सोनेल्स हैं उन्होंने ऑल इंडिया कार यात्रा कार रैली जो है वो शुरू करी है। ओके, फिर इसके बाद के वी आई सी ने अभी दो अक्टूबर को, जिस दिन गांधी जयंती थी, उस दिन वर्ल्ड का लार्जेस्ट नेशनल फ्लैग जो कि खादी के फैब्रिक से बना हुआ है उसको तैयार करा था और उसको डिस्प्ले करा इंडियन आर्मी ने। तो कहाँ पे डिस्प्ले किया? ये किया गया लेह में। नेक्स्ट है Lokpriya Gopinath Bordoloi award for national integration and contribution. ये अभी हाल ही में तीन रेसिपिएंट्स को दिया गया। किस स्टेट में दिया हमसे ये पूछ रहे हैं, तो ये दिया गया असम में। असम के गवर्नर कौन है? तो ये आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए and make sure to comment. Okay, अब फिर उसके बाद हम ये बात करते हैं कि किस किस को दिया गया। तो ये दिया गया निरोध कुमार बरुआ को, उसके बाद Kasturba Gandhi national memorial trust के मेंबर्स को दिया गया और शिलोंग चैम्बर कोयर के मेंबर्स को दिया गया। फिर आते हैं एल आई सी के अभी नए एम डी बने हैं बी सी पटनायक। तो बेसिकली एल आई सी में एक चेयरमैन होते हैं और चार एम डी होते हैं। अभी थोड़े ही टाइम पहले मिनी ई पे भी इसकी एक एम डी बनी थी। फिर उसके बाद इंडियन bank ने एक एम ओ you sign करा है प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के लिए India Bulls Housing Finance Limited, India Bulls Commercial Credit Credit Limited and I I F L Home Finance Limited. इन तीनों के साथ में किया गया है। किस चीज के लिए किया है? तो ये किया गया है प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के लिए। उसके बाद आंध्र प्रदेश के chief minister Y S Jaganmohan Reddy ने एक क्लैप नाम का इनिशिएटिव शुरू करा है। अब क्लैप का फुल फॉर्म क्या है? तो क्लीन आंध्र प्रदेश। बहुत ही ईजी है, क्लीन आंध्र प्रदेश। और इसके साथ ही उन्होंने काफी सारे जो आ, कहते हैं ना गार्बेज व्हीकल्स जो आते हैं कचरा कलेक्ट करने के लिए जो हमारे यहाँ गाड़ियाँ आती हैं, उसको भी हरी झंडी दिखाई गई। तो ये ध्यान रखना, क्लैप प्रोजेक्ट है आंध्र प्रदेश का। इसके अलावा एक स्वेच्छा प्रोजेक्ट भी है जो अभी हाल ही में शुरू करा है, ये भी आंध्र प्रदेश का है और इसमें जो स्कूल जाने वाली लड़कियां हैं उनको सैनिटरी पैड्स हैं वो दिए जाएंगे because to actually take care of themselves during their menstrual cycle. आगे देखते हैं। नेक्स्ट है डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने अभी हाल ही में लक्षद्वीप में महात्मा गांधी जी का एक स्टैचू है उसको अनवील करा है। इसके बाद पीयूष गोयल जो कि हमारे minister of commerce and industry हैं, इसके अलावा कंज्यूमर अफेयर के मिनिस्टर हैं और टेक्सटाइल मिनिस्टर हैं। इन्होंने इंडियन पेविलियन का उद्घाटन करा कहां पर? दुबई एक्सपो में। और इसका थीम क्या है इंडियन पेविलियन का? तो ओपननेस, अपॉर्चुनिटी एंड ग्रोथ। फिर यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट डेज जो कि इस हफ्ते में पड़े हम वो देख लेते हैं। तो वर्ल्ड एनिमल डे ये होता है फोर्थ अक्टूबर को। अब देखिए यहाँ पे मैंने गांधी जयंती नहीं लिखा because it is obvious, आप लोगों को ये पता होना चाहिए। और इस दिन इंटरनेशनल डे ऑफ पीस भी सेलिब्रेट किया जाता है। फिर उसके बाद एनिमल डे होता है फोर्थ अक्टूबर को और इसी दिन होता है वर्ल्ड हैबिटेट डे। इस बार के वर्ल्ड हैबिटेट डे का थीम क्या था? Accelerating urban action for a carbon free world. अब बात करें सेवेंथ अक्टूबर को क्या होता है, तो इस दिन है आपका world cotton day. Okay, seven June को क्या है जरा आप सोचिए।
फूड सेफ्टी डे है, ठीक है। ये मैंने अपने जो वीडियोस थे डेज के उसमें बताया था। अच्छा चलो, और सेवन अप्रैल को क्या है, जस्ट सेवन से मुझे ध्यान आ गया, तो सेवन अप्रैल को है हेल्थ डे, ठीक है। सेवन सितंबर को क्या है, तो clean air for blue skies, okay. और उसका थीम क्या है इस बार का, हेल्दी एयर हेल्दी प्लैनेट। अब यहाँ पे वर्ल्ड कॉटन डे, तो ये होता है सेवेंथ अक्टूबर को, और इस बार का इसका थीम है there is more to cotton than you think. और इंडिया लार्जेस्ट कंज्यूमर है कॉटन का और सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है कॉटन का, तो ये दो तीन चीजें आप ध्यान रखना। फिर आते हैं तो FIDE world women's team championship final. तो बेसिकली जो चेस का वुमेन टीम चैंपियनशिप अभी हुआ था और इसमें रशिया है वो गोल्ड जीता है और इंडिया सिल्वर जीता है, तो बेसिकली इंडिया सेकंड स्पॉट पे रहा है, ठीक है। कहाँ पर हुआ था ये चैंपियनशिप, तो ये आपका हुआ था स्पेन में। और एक प्लेयर है हरिका द्रोणवली, इनका नाम आप लोग जरूर ध्यान रखना, ये हमारी चेस की एक प्लेयर है, ओके। इसके अलावा अभी हाल ही में सिक्सटी नाइन्थ और सेवेंटीथ जो चेस ग्रैंड मास्टर बने हैं उन दोनों के नाम आपको ध्यान रखने हैं। उसके बाद यहाँ देखते हैं अभी हाल ही में वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप हुई है, ये एक्चुअली चल रही है अभी। इसमें कौन जीत, कहाँ पर हो रही है ये, तो होस्ट है इसका नॉर्वे, ओके। नॉर्वे की कैपिटल क्या है, ओस्लो। इसके अलावा यहाँ पर अंशु मलिक ने हिस्ट्री में अपना नाम दर्ज करा लिया है क्योंकि ये इंडिया की पहली वुमेन बनी है जो कि वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीती है, ठीक है। फाइनल में पहुंचने वाली भी पहली ही बनी थी, क्योंकि आप फाइनल में पहुंचोगे तो या सिल्वर जीतोगे या गोल्ड जीतोगे, तो किसी भी तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सिल्वर मेडल इन्होंने जीता सत्तावन किलोग्राम कैटेगरी में। उसके अलावा सरिता मोर ने उनसठ किलोग्राम कैटेगरी में ब्रॉन्ज मेडल जीता है, तो इन दोनों का आपको नाम ध्यान रखना है। फिर उसके बाद नाजला बोदेन रोमधाने ये किस कंट्री की पहली वुमेन प्राइम मिनिस्टर बनी है, तो ये बनी है ट्यूनिशिया की, कैपिटल क्या है, ट्यूनिस। इसके अलावा एबी अहमद ये प्रधानमंत्री बने हैं इथियोपिया के फॉर ए सेकेंड टर्म, पहले भी यही प्रधानमंत्री थे और अभी भी यही है। फिर हमसे पूछा है Lucy is a mission of U S A's NASA. Basically U S A में जो नासा है उसका एक मिशन चल रहा है लूसी। अब हमसे ये पूछा है कि लूसी जो है ये किस प्लैनेट के या किस सैटेलाइट के ट्रोजन एस्टेरॉइड्स को स्टडी करने के लिए बनाया गया है या किसका मिशन है ये, तो ये है जुपिटर के लिए, ओके। फिर आता है which edition of Australian Navy and Indian Navy bilateral exercise AUSINDEX has been conducted in September twenty twenty one. तो अभी कुछ ही टाइम पहले ये कंडक्ट किया गया है। ऑस इंडेक्स किस किस के बीच में, नाम से ही पता चल रहा है, ऑस से ऑस्ट्रेलिया है। अब बस आप अपना इतना दिमाग मत लगाना कि ऑस्ट्रेलिया कर दो, वैसे भी इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के जो अभी रिलेशंस हैं वो काफी एक हम कह सकते हैं पीक पर हैं, ओके। सो दोनों की नेवीज ने अभी एक्सरसाइज करी ऑस इंडेक्स और ये इसका फोर्थ एडिशन था। इसके अलावा देखते हैं जिमेक्स नाम का बायलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइज जो हो रहा है अरेबियन सी में, ये है फिफ्थ एडिशन, तो जे से जापान और बाकी का इंडिया।
Eighth edition of India Sri Lanka bilateral joint military exercise Mitra Shakti to be conducted at combat training school Ampara in Sri Lanka. तो देखिए अभी हमने ऑस इंडेक्स पढ़ा, उसका फोर्थ एडिशन है। उसके बाद में आता है फिफ्थ एडिशन किसका, तो ये है आपका जिमेक्स का, ठीक है, जिमेक्स का है फिफ्थ एडिशन और ऑस इंडेक्स का है ये फोर्थ एडिशन। उसके बाद जो श्रीलंका के साथ हमारी एक्सरसाइज है मित्र शक्ति, ये है इसका एट्थ एडिशन और ये होगी श्रीलंका के आमपारा नाम की जगह पे। इसके अलावा सूर्य किरण नाम का एक्सरसाइज हम कर रहे हैं किसके साथ में, सो ये हम करते हैं नेपाल की आर्मी के साथ में। और ये कहाँ हुआ इस साल, तो पिथौरागढ़ जो कि उत्तराखंड में है, ठीक है। कौन सा एडिशन था, तो फिफ्टींथ एडिशन था। तो दोनों तीनों का आपको याद रखना है। फिर बात आती है संजय भार्गव ये आ, किस कंपनी के हेड बनेंगे उसके इंडियन वर्टिकल के लिए। जैसे अभी हमने पढ़ा था ना H S B C Asia, H S B C India, उस तरीके से इन्होंने पहले एलॉन मस्क की टीम में काम करा है। किस टीम में, जिसने पेपाल कंपनी को फाउंड करा था। तो ये कौन है, संजय भार्गव है। और किस कंपनी के लिए ये इंडिया के हेड बने हैं, तो स्टारलिंक। और यहाँ पे जो जितनी भी कंपनीज लिखी है ये सब एलॉन मस्क की हैं, तो आप एक बार देख लो, ठीक है। फिर उसके बाद आता है in which city is the Azadi at seventy five new urban India transforming urban landscape conference cum expo inaugurated by P M Modi recently. So ये आपको पूरा याद नहीं रखना, बस इतना ध्यान रखना कि न्यू अर्बन इंडिया के लिए मतलब बेसिकली अर्बन प्लानिंग से रिलेटेड जो अभी एक्सपो और कॉन्फ्रेंस हुई है वो कहाँ हुआ है, तो ये हुआ है आपका लखनऊ में। और इसमें काफ़ी सारी स्कीम्स का उन्होंने जिक्र भी किया था, जैसे कि प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी अर्बन, फिर उसके बाद अर्बन प्लानिंग के लिए हमारा एक स्मार्ट सिटीज मिशन है, और कौन सा है, एक है आपका अमृत मिशन है, ठीक है। तो इन सब की बात इस पर्टिकुलर जब उन्होंने अपना स्पीच दिया था उसमें करी गई थी, तो आप एक बार इन सारी स्कीम्स को जरूर देख लेना। आगे देखते हैं, I drone is a drone based vaccine delivery model for north east state of India. इसको इनॉग्रेट करा मनसुख मांडविया ने, जो कि हमारे health and family welfare minister हैं। इसके अलावा minister of chemicals and fertilizers भी हैं। अब हमसे ये पूछा है कि आई ड्रोन को किसने बनाया है, तो ये बनाया गया है I C M R, Indian Council for Medical Research. और आई ड्रोन का फुल फॉर्म भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। आई से तो हो गया I C M R, then drone response and outreach in north east. और अभी एट प्रेजेंट ये मणिपुर में, नागालैंड में और अंडमान एंड निकोबार, इन तीन जगह पे इसको चलाया जा रहा है। ओके, आगे देखते हैं। अब यहाँ पे कुछ रिसेंट जी आई टैग्स हैं, तो देखिए अभी हाल ही में इक्यावन जी आई टैग्स दिए हैं। Now it is absolutely impossible and I would say not even required कि आप इक्यावन जो जी आई टैग्स हैं वो याद करो, क्योंकि आप नहीं कर पाओगे याद। तो आप ये कोशिश करो जो भी चार पांच जो न्यूज़ में आपको ज़्यादा ज़्यादा दिख रहे हैं उनको एक बार पढ़ लो। जैसे कि एदायूर चिली एंड कोट्टियाटुर मैंगो, ये है केरला के, इन दोनों को जी आई टैग मिला है। उसके बाद अलीबाग व्हाइट ओनियन, ये है आपका महाराष्ट्र का। अब अलीबाग से तो वैसे भी समझ में आ रहा है कि ये महाराष्ट्र में है।
फिर उसके बाद बालाघाट चिनूर राइस, तो ऑब्वियसली आपको जब एग्जाम्पल देंगे, I mean options देंगे तो बालाघाट तो बिल्कुल नहीं लिखेंगे, नहीं तो पता चल जाएगा एम पी में। तो चिनूर राइस है आपका मध्य प्रदेश का जिसको जी I tag मिला है। फिर वड़ा कोलम राइस है, ये है आपका महाराष्ट्र का। सोजत मेहंदी ये है राजस्थान की, और जूडिमा वाइन ये है असम की। तो ये मैंने कुछ छः सात नाम यहाँ पर लिखे हैं, अगर आपको फिर भी बहुत ज़्यादा इच्छा हो तो आप पूरे इक्यावन याद कर सकते हो। फिर नेक्स्ट आता है the government has approved setting of seven mega textile parks at a proposed cost of four thousand four hundred and forty five crores. तो ये बिल्कुल ध्यान रखना है, सेवन मेगा टेक्सटाइल पार्क्स जो हैं इसको बनाने के लिए, इसको सेटअप करने के लिए अप्रूवल दिया है अभी हमारी कैबिनेट ने, और इसके लिए जो आउटले है वो कितने का है वो भी ध्यान रखना है एज it is figure, ठीक है, four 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 five. Okay, these parks are expected to provide job opportunities to twenty one lakh people. अब हमसे ये पूछा है कि मित्र किसके लिए स्टैंड करता है, जो मेगा टेक्सटाइल पार्क बन रहा है ना उनको मित्र बोला गया है, ठीक है। तो मित्र का फुल फॉर्म है P M mega integrated textile region and apparel. तो ये टेक्सटाइल है तो अपैरल भी वही उसी से रिलेटेड हो गया, टेक्सटाइल रीजन एंड अपैरल के लिए है। और अभी अगर हम बात करें हमारे टेक्सटाइल मिनिस्टर कौन है, तो ये है पीयूष गोयल। ओके, फिर हमसे ये पूछा गया है कि crypto exchange coin D C X के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं, तो ये बने हैं अमिताभ बच्चन। और इसको कंफ्यूज मत करना कॉइन स्विच कुबेर से, इसके अभी ब्रांड एम्बेसडर बनाया है रणवीर सिंह को। तो कॉइन डी सी एक्स के कौन है? अमिताभ बच्चन, और कॉइन स्विच कुबेर का है रणवीर सिंह। फिर उसके बाद ये rbi की बात हो रही है यहाँ पे। rbi ने इंडियन ओवरसीज bank को अभी हाल ही में पीसीए रेस्ट्रिक्शन से निकाल दिया है, out of P C A framework हो चुका है। तो पीसीए का फुल फॉर्म क्या होता है पहले तो आपको ये ध्यान रखना होगा, ये है प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन। ओके, इसके अलावा यहाँ पे देखिए हेडक्वार्टर भी दे दिया, इंडियन ओवरसीज bank का हेडक्वार्टर है चेन्नई में, और ये दो हज़ार पंद्रह से पीसीए में था। इसके पहले इसी मंथ में यूको bank को भी पीसीए रिजाइम से निकाला गया, ठीक है। तो ध्यान रखना आईओबी और यूको bank ये दोनों bank अभी हाल ही में पीसीए से निकले हैं। अब सिर्फ एक पब्लिक सेक्टर bank है जो पीसीए फ्रेमवर्क में है, वो कौन सा है? Central bank of India. तो ये दोनों तीनों नाम आपको ध्यान रखने हैं। ओके, सो अभी हाल ही में एक बुक है वो रिलीज हुई, ये उस बुक का कवर है। बुक का नाम है Chronicles from the land of happiest people on earth. Chronicles from the land of the happiest people on earth. इस बुक को लिखा है बहुत ही फेमस राइटर हैं वोल सोइंका। अब चूंकि वोल सोइंका पहले अफ्रीकन थे जिन्होंने नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर जीता था, that itself makes him an important person. और ये कहाँ से हैं? तो ये हैं आपके नाइजीरिया से। ओके, तो इनके ये दोनों तीनों चीजें याद रखना, पहले अफ्रीकन थे जिन्होंने नोबेल प्राइज जीता लिटरेचर के लिए, अभी इनकी बुक रिलीज हुई है और ये है नाइजीरिया के।
फिर उसके बाद में यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो क्वेश्चन में ना बना के मैंने इकट्ठे दे दिए हैं, तो आप एक बार इनको देखो। अभी हाल ही में managing director national asset reconstruction company के कौन बनाए गए हैं, तो इसका फुल फॉर्म आप ध्यान रखना। bank में जो I mean exam में ऐसे पूछ सकते हैं N A R C L का फुल फॉर्म क्या है, तो national asset reconstruction company limited. Basically bad bank है ये, किसी और वीडियो में अच्छे से आपको समझाऊंगी कि ये क्या करता है, कैसे बनाया गया है। तो N A R C L के एम डी अभी बने हैं पी एम नायर। उसके बाद अमीश मेहता को M D and C E O बनाया गया है क्रेडिट रेटिंग एजेंसी क्रिसिल का। तो ये जी डी पी वगैरह प्रेडिक्ट करती है, उसके अलावा रैंकिंग्स भी देती है। तो अब हमसे ये पूछा है कि इसके M D and C E O कौन बने हैं, तो ये बने हैं अमीश मेहता। ओके, उसके बाद India first sport arbitration centre ये अभी शुरू करा गया है अहमदाबाद में। तो ध्यान रखना है इंडिया का पहला स्पोर्ट्स आर्बिट्रेशन सेंटर कहाँ है, तो ये है आपका अहमदाबाद में। फिर Eric Hanushek and doctor Rukmini Banerjee, इनको दिया गया है दो हज़ार इक्कीस का येदान प्राइज। अब हमसे ये पूछा है कि ये किस फील्ड में दिया जाता है, तो ये भी हमें ध्यान रखना होगा। It is given in the field of education research and development. तो अगर ऐसा क्वेश्चन आता है कि येदान प्राइज किस फील्ड में दिया जाता है, देखिए वैसे आपसे कभी नहीं पूछते, ना ही आपने या फिर मैंने इस प्राइज का कभी नाम सुना होगा, लेकिन चूंकि अभी इंडिया के पर्सन को दिया गया है इसलिए हमें ये याद रखना होगा, डॉक्टर रुक्मणी बनर्जी को। Okay, which cartoon character has been roped in as the official mascot of Namami Gange programme? तो ये हमारी सरकार का एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है नमामि गंगे प्रोग्राम, ये चलता है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर। अब हमसे ये पूछा गया है कि उसमें किस कार्टून कैरेक्टर को एज the official mascot बनाया गया है, तो ये बनाया गया है चाचा चौधरी को। कॉमिक्स हम लोग काफी पढ़ते थे इनकी बचपन में। फिर आता है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने किस हीरोइन को या किस पर्टिकुलर पर्सनालिटी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है one district one product scheme के लिए, तो ये बनाया है एक्ट्रेस कंगना रनौत को। फिर आता है international financial service centre authority जो कि है गांधीनगर में गिफ्ट सिटी में, उसने एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई है जो कि बताएगी कि सस्टेनेबल फाइनेंस हब है वो किस तरीके से वहाँ पे डेवलप करना चाहिए और उसकी क्या अप्रोच होनी चाहिए। ओके, सो इसके लिए जो कमेटी को हेड करेंगे वो है श्री सी के मिश्रा। तो सी के मिश्रा कमेटी है वो किससे रिलेटेड है, I F S C A से, ऐसे करके याद रखना। फिर हमसे पूछा गया है अभी हाल ही में वन थर्टीएथ एडिशन हुआ दुरंद कप का। सो जो दुरंद कप है ये एशिया का सबसे पुराना फुटबॉल का टूर्नामेंट है। अब ये भी याद रखना कि ये फुटबॉल का टूर्नामेंट है। अब इसमें हमसे ये पूछा है कि इस साल किसने ये जीता, तो ये जीता एफ सी गोवा ने। ओके, Okay guys, so that's it for this video. I really hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। यदि पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को प्लीज़ उन लोगों के साथ में शेयर करो जो कि इसी तरीके के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। Apart from this, Shilpi Kanchan twenty eight ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, तो वहाँ पर मैं इस वीडियो का जो लिंक है, आई uh, मीन जो पीडीएफ का लिंक है वो शेयर कर दूंगी, तो आप इस चैनल को फॉलो कर सकते हो। इसका जो लिंक है वो आप लोगों को नीचे पिन्ड कमेंट में मिल जाएगा। Okay, so that's it for this video and I shall see you next time.